सेंस ऑफ टच, देख भी लिया, सुन भी लिया, चीज़ों को छूना एक बहुत अहम सेंस है। इनको हम क्यूटेनियस सेंसेस कहते हैं। ये जो तस्वीर है ये किसी ब्लाइंड साहब की ब्रेल को रीड करने की है। ब्रेल में पूरी पूरी किताबें लिखी गई हैं। इसके पीछे सेंस ऑफ टच का इस्तेमाल ही है, जो आपकी तमाम ए बी सी, अलिफ बे, आयतल कुर्सी जो आप देखते हैं, इसको वो अपनी उंगलियों से रीड करते हैं। तो ये है टच की सेंस। ये हमें इन्वायरमेंट के बारे में इंफॉर्मेशन देती है। हम अपनी स्किन के ज़रिए जो परसेप्शन लेते हैं ये हमारी हर रोज़ की एक्टिविटीज़ के लिए बहुत अहम है, रोज़मर्रा के कामों के लिए। हम अपने आप को इंजरी से प्रोटेक्ट करते हैं इस सेंस के ज़रिए। सेक्सुअल एक्टिविटी जो है इंसान की, ये इससे मोटिवेट होती है। स्किन ही उन तमाम मोहब्बत भरे लम्हात के लिए जो है वो सबसे ज़्यादा सेंसरी स्टिमुलाई का काम देती है। फिर ये हमें प्रोवाइड भी करती है कंफर्ट, हम रिसीव भी करते हैं और दूसरों को भी कंफर्ट देते हैं टच के ज़रिए, हाथ मिला के, छू के, प्यार करके। और ये टेम्परेचर को मेंटेन करने का काम करती है। सोमैटोसेंसरी सिस्टम जो है, द क्यूटेनियस सेंसेस जो हमारी परसेप्शन के लिए ज़रूरी हैं, टच की और पेन की, ये स्टिमुलेशन से कॉज होती हैं, यानी स्किन के ऊपर किसी किस्म के स्टिमुलस की वजह से ये कॉज करती हैं, उनके ज़रिए रूह पजीर होती हैं। इसमें नंबर वन तो क्यूटेनियस सेंसेस हैं जो स्किन से रिलेटेड हैं। नंबर दो प्राय प्रोप्रायोसेप्शन है, यानी परसेप्शन की बजाय प्रोप्रायोसेप्शन। ये हमारी वो सेंस है जो हमारी बॉडी की मूवमेंट, हमारे टांगों और बाजुओं की मूवमेंट का एहसास दिलाती है। और सोमैटोसेंसरी सिस्टम में जो तीसरी है वो किनेस्थेसिस है। ये जो सेंस है ये मूवमेंट का एहसास आपको दिलाती है जब आपका जिस्म, हाथ पांव मूव करते हैं। ये सारी परसेप्शंस हमारे सर्वाइवल के लिए, इंसानों के और जो और मखलूक़ात हैं उनके सर्वाइवल के लिए ज़रूरी है। ये है कंफर्ट। बच्चा आपकी उंगली पकड़े हुए है, जो आपको राहत और बेपनाह खुशी उससे मिल रही है वो उस बच्चे के लिए कंफर्ट है। स्किन स्टिमुलेशन, अब इस बच्चे को एक गुदगुदी सी हो रही है क्योंकि एक हल्का सा तिनका प्यार में उससे कोई छेड़ रहा है। ये स्टिमुलेशन बहुत जल्दी बाय बर्थ बच्चे में होती है। टेम्परेचर।
जलना नहीं है हमने, कितनी गर्म चीज़ पीनी और खानी है, कितना ठंड हम बर्दाश्त कर सकते हैं। पेन और टेक्सचर को फील करना, आप इमेजिन करें सिल्क का टेक्सचर या एक रफ दरख्त का टेक्सचर। किनेसिस या प्रोप्रायोसेप्शन में तमाम पोजीशंस जो हम बनाते हैं, कोई भी पोजीशन ये आपकी किनेस्थेटिक्स जो है उसके ज़रिए आप बना पाते हैं, चाहे योगा की पोजीशन हो या बच्चा उल्टा हो रहा है, समर सॉल्टिंग कर रहा है, उसको पता है कि अब मैं उल्टा हूँ। और एक ब्लाइंड शख्स जब वॉक करता है तो उसकी मूवमेंट ही उसे रास्ता दिखाती है, वो अपनी छड़ी को एक सेंस ऑफ टच के ज़रिए, मूवमेंट के ज़रिए लेके चलता है। सबसे पहले जो हमारा ऑर्गन है टच का वो है स्किन। स्किन के बारे में कोमल ने कहा है the monumental facade of the human body. Facade है ना, बज़ाहिर नज़र आती है हमें। ये जिस्म का सबसे हैवी ऑर्गन है, चलो लार्जेस्ट नहीं क्योंकि हमारे जिस्म में आ, बड़ी आंत है वो इससे भी लंबी है, लेकिन स्किन जो है वो हैवीएस्ट ऑर्गन है पूरे आ, हमारी बॉडी में। इसका एक वार्निंग फंक्शन है, ये आपको एक वार्निंग देता है, आपको एक तंबीह करता है ताकि बॉडी के जो फ्लूइड्स हैं वो हमारी बॉडी से एस्केप ना करें, हमें बैक्टीरिया या केमिकल एजेंट्स और जो मिट्टी है, डर्ट है, वो हमारी बॉडी को पेनिट्रेट करने से महफूज रखती है ये स्किन। और ये आ, जो कुछ अंदर है जिस्म के उसकी इंटेग्रिटी को महफूज रखती है और बाहर से हमारी हिफाजत करती है जो कुछ बाहर है। ये आपको अक्सर बच्चों के जो प्रोडक्ट्स के इश्तिहार हैं उनमें नज़र आएगा, अंदर की हिफाजत, बाहर की हिफाजत, जरासीम से हिफाजत। स्किन हमें इंफॉर्मेशन भी देती है उन तमाम स्टिमुलाई के बारे में, चीज़ों के बारे में जो हमसे इन कांटेक्ट आती हैं। जो सूरज की किरणें हैं हमारे स्किन को गर्म करती हैं तो हमें गर्माहट महसूस होती है। एक पिन की प्रिक जो है वो हमारे लिए पेनफुल है। जब हमें कोई टच करता है तो हमें प्रेशर या कोई और सेंसेशन महसूस होती है। स्किन के जो हिस्से हैं उसमें एपिडर्मिस है और डर्मिस है जो उसके नीचे है। इन्हीं दोनों जो लेयर्स हैं इनमें हमें मैकेनो रिसेप्टर्स मिलते हैं जो कि मैकेनिकल प्रेशर को रिस्पॉन्ड करते हैं। Merkel receptor and Meissner receptor. जो मर्कल रिसेप्टर है वो फाइन डिटेल्स के लिए है और जो मीसनर कॉर्पस्कल है वो हैंड ग्रिप को कंट्रोल करने के लिए। ये हमारी स्किन का स्ट्रक्चर है, इसमें रिसेप्टर्स भी नज़र आ रही हैं, मीसनर और मर्कल, और इसके साथ न्यूरॉन की फायरिंग है। जब इसकी परसेप्शन लेफ्ट को देखें, कंटिन्यूस प्रेशर है ना, दबाव आ रहा है, तो ये फायरिंग हो रही होगी।
जबकि ऑन एंड ऑफ है, लगा और फिर हट गया, तो इसकी जो फायरिंग है वो और तरह की है। तो ये एपिडर्मिस के अंदर जो लेयर्स हैं उनके अंदर ये रिसेप्टर्स मौजूद हैं। ये मज़ीद उसका स्ट्रक्चर है, सिलेंड्रल एंड पेसिनियन कॉर्पसल जो है ये डीपर होता है, स्किन में नीचे होता है। इनमें से कुछ कंटिन्यूस स्टिमुलेशन को रिस्पॉन्ड करते हैं कि टच चल ही रहा है, और कुछ जो है जब स्टिमुलस अप्लाई किया जाता है और हटा लिया जाता है उसको करते हैं। ये स्ट्रेचिंग ऑफ स्किन को भी महसूस करते हैं, और ये जो रैपिड वाइब्रेशन एंड टेक्सचर है इसको पेसिनियन जो है कॉर्पस, वो जो है जैसे मसल होता है उस तरह ये कॉर्पसल होता है।